Hey everyone, welcome to just for study. दोस्तों, Himachal Pradesh high court clerk cum proof reader का एग्जाम हुआ था 1 मई 2022 को। स्क्रीनिंग टेस्ट का सॉल्व वीडियो Part 1 हमने ऑलरेडी चैनल में अपलोड कर लिया है। आज हम देखेंगे Part 2। Part 2 में हमारे 40 क्वेश्चंस रहते हैं, उन्हें हम आज सॉल्व करेंगे। Part 1 की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में दिया है, वहाँ जो है आप फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। बाकी जो भी हाई कोर्ट क्लर्क का एग्जाम होना है उसकी तैयारी के लिए हमने WhatsApp group बनाया है, जिसमें हम study मटेरियल आपको प्रोवाइड करेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में दिया है। आप हमारा WhatsApp group ज्वाइन कर सकते हैं। बात करें 60, जो फर्स्ट क्वेश्चन रहता है हमारा वो है रीजनिंग का। ओके, तो हमने देखा था सिलेबस में क्या है, 60 क्वेश्चन रहते हैं आपके जीके के, 20 रीजनिंग के, देन 20 आपके कंप्यूटर के। तो इस तरह से 100 क्वेश्चंस होते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट में। तो सिक्सटी फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है रीजनिंग का। Complete the given series by finding the missing term. Okay, तो हमने जो है गिवन सीरीज में मिसिंग टर्म फाइंड करनी है। इसमें सिंपल सा पेयर है आपको 28 प्लस 5 का, 34 प्लस 5 का। सिमिलरली 31 प्लस 5 आएगा 36। ओके, तो ये तीन पेयर बनेंगे, अट्ठाईस, तैंतीस, इकतीस, छत्तीस, 34 और 39 के तीन पेयर। तो मिसिंग टर्म है आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन पेपर जो है सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही आता है आपका हाई कोर्ट क्लर्क का। Pointing to a boy, a man said to a woman, his mother is the only daughter of your father. How was the boy related to the woman? एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए एक आदमी ने औरत से कहा कि उस लड़के की माँ जो है आपके पिता की इकलौती बेटी है। तो उस लड़के का उस औरत से क्या रिश्ता हुआ या रिलेशन हुआ? तो वह लड़का जो है उस औरत का क्या है, बेटा। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर रहेगा। Which word amongst the following is different? इन चारों में से कौन सा डिफरेंट है? इंडेक्स, ग्लॉसरी, चैप्टर या बुक। ओके, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर रहेगा, बुक। बुक के अंडर ही आपका इंडेक्स, ग्लॉसरी और चैप्टर आता है। Choose the number which is different from others. Okay, हमें जो है डिफरेंट नंबर चूज करना है। 27 आपका रहता है क्यूब, तीन इंटू तीन इंटू तीन, तीन तीन नौ तीन सताईस। ओके, देन है आपका फोर इंटू फोर इंटू फोर आपका 64। वैसे ही 5 का क्यूब रहता है आपका 125। लेकिन आपका डी जो है डिफरेंट है। डी जो है आपका 12 का स्क्वायर है, 12 इंटू 12 होते हैं आपके 144। कौन सा डिफरेंट है आपका? Option D. Which is different from the rest, अन्य से कौन सा डिफरेंट है? ओके, तो आपका B, C, F, G, P, Q, इन तीनों में जो है बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है अल्फाबेट में। आपके बाद बी के बाद क्या आता है सी, एफ, एफ के बाद जी आता है, पी के बाद क्यू आता है, लेकिन आपका टी के बाद क्या आता है यू आता है, देन वी आता है। इसमें बीच में एक डिफरेंस है, एक गैप है एक अल्फाबेट का। तो आपका ऑप्शन डी जो है बाकियों से अलग है। Choose the word different from the rest. Okay, cap, turban, veil या हेलमेट। तो आप देखते हैं ऑप्शन सी वेल जो है आपका क्या होता है, नकाब।
नकाब बोले या आपका घूंघट जो है मुंह में होता है, बाकी आप कैप कहाँ पहनते हैं, टर्बन कहाँ पहनते हैं, हेलमेट कहाँ पहनते हैं, सर में। तो ये जो है आपका ऑप्शन सी बाकी से डिफरेंट है। नेक्स्ट है आपका Manoj is heavier than Rajat. Okay, तो हमारे पास है Manoj is heavier than Rajat, Manoj Rajat से भारी है, बट not then Raman, लेकिन रमन से भारी नहीं है कौन, मनोज। Then next क्या है, Rajat is heavier than Jayesh, Rajat किससे हैवियर है, जयेश से। Then क्या है, Krishnan is heavier than Suresh, तो कृष्णन हमारा किससे हैवियर है, सुरेश से, बट लाइटर देन रमन, लेकिन रमन से लाइटर है, हल्का ही है कौन, कृष्णन। तो हु इज द हैवीएस्ट, तो हैवीएस्ट हम देख सकते हैं, तो रमन हमारा हैवीएस्ट या सबसे भारी है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर रहता है। क्वेश्चन नंबर 68 से 72 तक हमने जो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड देखने हैं, तो आप देखते हैं कंपैशनेट यानी कि दयावान, इसकी सही स्पेलिंग है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है इंस्टीट्यूशन यानी कोई संस्थान, तो इंस्टीट्यूशन की स्पेलिंग क्या है सही, ऑप्शन ए। स्पेलिंग वाले बहुत ही इजी क्वेश्चन रहते हैं हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में। नेक्स्ट है डिफाइंस। ओके, डिफाइंस की बात करें तो डिफाइंस का सही जो रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन सी। Then है डिसिप्लिन। ओके, तो डिसिप्लिन की जो सही स्पेलिंग रहती है वो रहती है ऑप्शन डी यानी कि अनुशासन, और डिफाइंस का मतलब रहता है अवज्ञा। मेंटेनेंस रख रखाव, इसकी सही स्पेलिंग है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है आपका how many meaningful words can be formed from the word gentleman without changing the order of letters. Letter के ऑर्डर को चेंज ना करते हुए जेंटलमैन से कितने मीनिंगफुल वर्ड बनाए जा सकते हैं, 3। इसका कोई क्लियर आंसर नहीं मिला है, फाइनल आंसर की में इसका आंसर 3 दिया है, 3 ही बन सकते हैं। कौन कौन से आपका, एक जेंटल, दूसरा मैन, तीसरा आपका जेंटलमैन। ओके, तो इसके 3 मीनिंगफुल वर्ड रहते हैं। नेक्स्ट है naked is related to cloth in the same way thirsty is related to which. Okay, तो जिसके पास वस्त्र नहीं है उसके उसे क्लॉथ दिए जाते हैं। सेम वे में जिसे प्यास लगी है उसे क्या दिया जाएगा, वाटर। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट थोड़ा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है। ओके, इससे पहले एक क्वेश्चन रह जाता है। Mother of Q is the sister of P and daughter of M, S is the daughter of P and sister of T, what is the relation of M with T. बात करें इसके आंसर की तो नन ऑफ these इसमें सही आंसर रहेगा, इसमें कोई भी कॉम्बिनेशन सही नहीं बैठता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका direction for question 76 to 80, इसे हम एक साथ करेंगे। ओके, इसमें आपको दिया है read the following information carefully and answer the question given below. हमें इंफॉर्मेशन दी है और उसके बेसिस पे हमें जो है 4-5 क्वेश्चन भी दिए हैं, उन्हें हमने सॉल्व करना है। हमें क्या दिया है कि P Q R S T U and V are sitting around a circular table facing the centre, R is next to the left of U and V is the second to the left of R, P is sitting third to the left of T, Q is between S and T. इसके हम एक डायग्राम बना लेते हैं, इस तरह से बनेगा। तो यहाँ पर आएगा आपका U T R P V S and Q. तो आप देखते हैं क्या बोला इसमें, R is next to the left of U, R जो है यू के लेफ्ट में है, V is second to the left of R, R के सेकंड में क्या है, लेफ्ट में वी है आपका, P is sitting third to the left of T, T के थर्ड लेफ्ट में क्या है आपका पी है, then Q is between S and T, Q किसके बीच में है, एस एंड टी के बीच में। इसके बेसिस पे हमने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। पहला है which of the following is false, इनमें से कौन सा गलत है, तो आपका ऑप्शन डी गलत रहता है, U is the third to the right of S. Okay, S के राइट में थर्ड में यू है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में है, तो यहाँ पर फोर्थ आना था। बाकी के तीनों ऑप्शन आप देखते हैं सही है, क्या है, P is fourth to the right of T, T के राइट में फोर्थ में क्या है पी, तो टी है यहाँ पर 1 2 3 4, फोर्थ में क्या है P. Same U is the immediate right of R, U जो है आर के इमीडिएट राइट में है। Okay, Q is the immediate left of S, Q जो है एस के लेफ्ट में है, तो आपका जो है ऑप्शन डी सही आंसर रहेगा आपका सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is true, कौन सा ट्रू है इनमें से, ऑप्शन ए आपका सही रहेगा, क्या है, P is to the immediate right of P, V के इमीडिएट राइट में क्या है आपका P. Which of the following pairs has the first person sitting to the immediate left of the second person, इनमें से चार पेयर दिए हैं, कौन सा पेयर है जिसमें पहला पर्सन जो है इमीडिएट लेफ्ट दूसरे पर्सन के इमीडिएट जो है लेफ्ट में जो है बैठा है, तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option D S V. S V pair में आप देखते हैं कि एस जो है वह वी के इमीडिएट लेफ्ट में है, तो आपका ऑप्शन डी हमारा सही आंसर रहता है। In which of the following options the middle person is sitting between the other two, आपको जो है पेयर, आपको जो है इसमें ऑप्शन दिए हैं कि इसमें जो मिडिल पर्सन है बाकी दो के बीच में वो बैठा हुआ है, कौन सा इसमें सही ऑप्शन है। ओके, तो आप देखते हैं तीन ऑप्शन है टी यू क्यू, ओके, तो आप देख सकते हैं टी यू क्यू गलत है क्योंकि यू जो है टी और क्यू के बीच में नहीं है। ओके, यू जो है टी और क्यू के बीच में नहीं है। देन है यू आर टी, आप देखते हैं आर जो है यू एंड टी के बीच में नहीं है, इसमें जो है कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं है, तो आपका option D none of these सही रहेगा। What is the position of U, U की पोजीशन क्या है, यू जो है fourth to the right of S, आप देखते हैं कहाँ पर एस, एस के फोर्थ में है राइट में, ओके एस है यहाँ पर first second third fourth right में जो है यू है आपका, तो आपका ये है जो है आपका ऑप्शन रहेगा ऑप्शन सी सही आंसर। देन आपके जो है 81 से 100 तक जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर अवेयरनेस के। ओके, तो कंप्यूटर अवेयरनेस की बात करें तो हमने मॉक टेस्ट भी बनाए हैं क्लर्क एग्जाम के लिए, तो मॉक टेस्ट की डिटेल भी जो है WhatsApp group में दी जाएगी, या फिर आप व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं seven eight zero seven two two eight four five seven. Okay, इस नंबर पर आप जो है टेक्स्ट मैसेज सेंड कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर है। ओके, वहाँ पर जो है आपको मॉक टेस्ट के बारे में बताएंगे। तो बात करें कंप्यूटर से रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following operation is performed automatically when the computer turns on. Okay, जब कंप्यूटर ऑन किया जाता है तो कौन सा ऑपरेशन ऑटोमेटिकली परफॉर्म होता है? प्रोसेसिंग, बूटिंग, सेविंग या एडिटिंग। सही आंसर है आपका इसका बूटिंग, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका which of the following mouse action is used to access the properties of any object. किसी ऑब्जेक्ट की हमने प्रॉपर्टीज जाननी है तो हमें जो है माउस का कौन सा ऑप्शन क्लिक करना है या कौन सा एक्शन हमने परफॉर्म करना है, click, double click, right click या ड्रैग एंड ड्रॉप। ओके, तो आप किसी भी जो भी आपका कंप्यूटर में राइट क्लिक करोगे तो आपको जो है उस ऑप्शन आपको जो है बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे किसी ऑब्जेक्ट के बारे में। ओके, राइट क्लिक जब करोगे आप एम एस वर्ड में तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे details, properties, cut, copy, paste. तो आपको जो है कौन सा एक्शन फॉलो करना है माउस का राइट क्लिक, तो आपका ऑप्शन सी जो है सही आंसर रहेगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, थोड़ा सा मिट गया है question paper. Okay, which among the following is the shortcut key for slide show in Microsoft PowerPoint. Microsoft PowerPoint में जब आप प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो स्लाइड शो के लिए कौन सी शॉर्टकट की है? ऑप्शन थे, फर्स्ट था एफ फाइव, दूसरा था एफ सेवन, थर्ड था एफ फोर, फोर्थ था एफ ट्वेल्व। ओके, तो आपका सही आंसर रहता है एफ फाइव। एफ फाइव जो है शॉर्टकट की है स्लाइड शो के लिए एम एस पावर पॉइंट में। नेक्स्ट है आपका एटी फोर्थ क्वेश्चन क्या है, which among the following is the smallest unit of data in the computer system. Computer system में आपकी जो है स्मॉलेस्ट यूनिट कौन सी रहती है डाटा की? निबल, बिट, बाइट या केबी। सही आंसर इसका आपका बिट। ओके, आपको पता है कि निबल कितना होता है, one nibble is equal to four bit. Then bit के बाद बाइट आता है, किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट। ओके, तो आपका स्मॉलेस्ट यूनिट है bit. Which among the following is not an extension of a picture file. Picture file का जो एक्सटेंशन कौन सा नहीं है इसमें से? डॉट जे बी जी सही है, डॉट जी आई एफ भी सही है, डॉट पी एन जी भी सही है, डॉट टी पी एफ जो है एक्सटेंशन जो है नहीं है पिक्चर फाइल का, तो आपका ऑप्शन डी सही आंसर रहेगा। In Excel to protect a worksheet you can choose protection and the protect sheet from which of the following menu. Okay, जब आप एम एस एक्सेल में जो वर्कशीट बना रहे हैं, ओके, तो आप जो है चूज, आप प्रोटेक्शन और प्रोटेक्शन शीट जो है किस मेन्यू से चूज कर सकते हैं। ओके, तो इसका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन बी, टूल्स मेन्यू से।
What is the term used for a prescribed set of well defined instructions for solving the mathematical problems? Code बोलते हैं, एल्गोरिथम बोलते हैं, सिंटैक्स बोलते हैं या कंपाइलर बोलते हैं। सही आंसर है, इसे बोलते हैं हम algorithm. The feature in MS Word allows to change the colour of the selected text. Selected text जो होते हैं एमएस वर्ड में, उनका जो चेंज करना हमने कलर, उसके लिए हमें जो है कौन सा फीचर का इस्तेमाल करते हैं हम, फॉन्ट कलर का। तो हमारा ऑप्शन सी सही आंसर रहेगा। Which of the following has the shortest access time? Shortest जो एक्सेस टाइम रहता है वह किसका रहता है? Cache memory, magnetic bubble memory, magnetic core memory या रैम। सही आंसर है cache memory, option A. Maximum zoom percent allowed in MS PowerPoint 2007। Okay, MS PowerPoint में जो मैक्सिमम जूम परसेंट रहता है वह कितना रहता है आपका? 400%। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। Shortcut key use to check spelling and grammar in MS Word. MS Word में आप कुछ भी टाइप करते हैं, अगर आपने ग्रामर या स्पेलिंग चेक करनी है उसके लिए शॉर्टकट जो आपकी की रहती है वह कौन सी रहती है आपकी एफ सेवन। तो आप एफ सेवन दबा सकते हैं, उसमें आपको जो है जो भी आपकी गलत स्पेलिंग्स आपने गलत टाइप किया है उसके बारे में आपको बता दिया जाता है सिस्टम के द्वारा। Which one of the following is not an email service provider? कौन सा जो है ईमेल सर्विस प्रोवाइडर नहीं है? हॉटमेल, जीमेल, आउटलुक या Bing. Okay, option D Bing या बिंज जो है आपका क्या है, एक सर्च इंजन है। तो आपका ऑप्शन डी सही आंसर रहता है। बाकी के तीनों जो है आपको ईमेल सर्विस प्रोवाइड करते हैं। Select the odd one out, इनमें से ऑड वन कौन सा है, बाकी से अलग कौन सा है? इंटरप्रेटर, ऑपरेटिंग सिस्टम, कंपाइलर या असेंबलर। आपका ऑप्शन बी सही आंसर रहता है, ऑपरेटिंग सिस्टम बाकियों से अलग है। ओके, बाकी, बाकी जो तीन है इंटरप्रेटर, कंपाइलर एंड असेंबलर, ये क्या है? ये आपके लैंग्वेज प्रोसेसर है जो कन्वर्ट करते हैं आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में। What is a note और an annotation that an author और reviewer adds to a document? इसे बोलते हैं हम option D comment. In C R T T stands for, C R T का अर्थ रहता है कैथोड रे ट्यूब, तो टी से क्या है ट्यूब, आपका ऑप्शन डी सही आंसर है। In Word the mailing list is known as the, MS Word में जो है मेलिंग लिस्ट को क्या बोलते हैं हम? Data source. Speed of super computer is measured in, जो आपके सुपर कंप्यूटर्स हैं उनकी जो हम स्पीड मेजर करते हैं किसमें करते हैं हम? फ्लॉप्स में, पेंटाफ्लॉप्स आपने सुना ही होगा, ओके, न्यूज में flops. Which of the following is the video format? BMP, GIF, PNG, ये आपकी इमेज फॉर्मेट है। एफएलवी फ्लैश वीडियो जो है आपका एक वीडियो फॉर्मेट है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर रहेगा।
What type of technology allows you to verbally speak with someone over the internet? कौन सी टेक्नोलॉजी जो है आपको वर्बली अलाउ करती है किसी दूसरे साथ बात करने को, okay, over the internet, internet के थ्रू। सही आंसर रहेगा option B, voice over internet protocol. Generally web address is located by, web address is located by URL, uniform resource locator. तो हमारा ऑप्शन सी सही आंसर रहेगा। वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।